स्टूपों की खोज जैसा कि हमने देखा हर स्टूप का अपना इतिहास है कुछ इतिहास हमें बताते हैं कि वे कैसे बने साथ साथ इनकी खोज का भी इतिहास है अब हम इनकी खोज के इतिहास पर एक नजर डालते हैं साल 1796 में एक स्थानिय राजा को जो मंदिर बनाना चाहते थे अचानक अमरावदी के स्टूप के अफशेश मिल गए उन्होंने उनके पत्थरों के इस्तेमाल करने का निश्चे किया उन्हें ऐसा लगा कि इस छोटी सी पहाडी में संभवत्य कोई खजाना चुपा हो कुछ वर्षों बाद कॉलिन मैकेंजी नामा के एक अंग्रेज अधिकारी इस इलाके से गुजरे हाला कि उन्हें कई मूर्थियां मिली जिनका उन्होंने विस्त्रित चित्रांकन भी किया लेकिन उनकी रिपोर्ट्स कभी नहीं छपी 1854 में गुंटूर जो कि आंधर प्रदेश में स्थित है वहां की कमिशनर ने अमरावती की यात्रा की उन्होंने कई मूर्थियां और उत्कीन पत्थर जमा किये और वे उन्हें मदरास ले गए इन्हें उनके नाम पर एलियट संग्मर्वर के नाम से जाना जाता है उन्होंने पस्ची में तोरण द्वार को भी खोज निकाला और इस निशकर्च पर पहुँचे कि अमरावती का स्टूप बौधों का सबसे विशाल और शांदार स्टूप था 1850 के दशक में अमरावती के उत्कीन पत्थर अलग-अलग जगाओं पर ले जाये जा रहे थे कुछ पत्थर कलकत्ता में एश्याटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल पहुँचे तो कुछ मदरास में इंडिया आफिस इसके अलावा कुछ पत्थर लंदन तक पहुँच गए कई अंग्रेज अधिकारियों के बागों में अमरावती की मूर्तियों का मिलना कोई असमान्य बात नहीं थी वस्तुत है इस इलाके का हर नया अधिकारी ये कहकर कुछ मूर्तियों उठा ले जाता था कि उसके पहले के अधिकारियों ने भी ऐसा ही किया था पुरा तत्वेत्ता एचचकोल उन मुठी भर लोगों में से एक थे जो अलग सोचते थे उन्होंने लिखा इस देश की प्राचीन कला कृतियों की लूट होने देना मुझे आत्म घाती और असमर्थनिय नीती लगती है उनका मानना था कि संग्रहलेयों में मूर्तियों की प्लास्टर प्रतिकृतियां रखी जानी चाहिए जबकि असली कृतियां खोज की जगा पर ही रखी जानी चाहिए दुरभागी से कोल अधिकारियों को अमरावती पर इस बात के लिए राजी नहीं कर पाए लेकिन खोज की जगा पर ही संरक्षन की बात को साची के लिए मान लिया गया साची क्यों बच गया जबकि अमरावती नस्ठ हो गया शायद अमरावती की खोज थोड़ी पहले हो गई थी तब तक विद्वान इस बात के महत्व को नहीं समझ पाए थे कि किसी पुरा तात्विक अवशेश को उठा कर ले जाने के बजाए खोज की जगा पर ही सनरक्षित करना कितना मैत्व पूर्ण था 1818 में जब साची की खोज हुई इसके तीन तोरण द्वार तब भी खड़े थे चौथा वहीं पर गिरा हुआ था और टीला भी अच्छी हालत में था तब भी ये सुझाव आया कि तोरण द्वारों को पैरिस या लंदन भेज दिया जाए अंत्त है कई कारणों से साची का स्टूप वहीं बना रहा और आज भी बना हुआ है जबकि अमरावती का महाचैत्य अब सिर्फ एक छोटा सा टीला है जिसका सारा गौरव नस्ठ हो चुका है मूर्तिकला जैसा कि आप जानते हैं कि किस तरह से स्टूपों से मूर्तियों को यूरोप ले जाया गया ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जिन लोगों ने मूर्तियों को देखा उन्हें ये खूबसूरत और मूल लेवान लगी इसलिए वे उन्हें अपने लिए रखना चाते थे नई धार्मिक परमपराएं महायान बौद मत का विकास इसा की प्रथम सदी के बाद बौद अवधार्नाओं और व्यवार में बदलाव नजर आते हैं प्रारंबिक बौद मत में निब्बान के लिए व्यक्तिगत प्रयास को विशेश महत्व दिया गया था बुद्ध को भी एक मनुष्य समझा जाता था जिन्होंने व्यक्तिगत प्रयास से प्रभोधन और निब्बान प्राप्थ किया परंतु धीरे धीरे एक मुक्तिदाता की कल्पना उभरने लगी ये विश्वास किया जाने लगा के वे मुक्तिद दिलवा सकते थे साथ साथ बोधी सत्त की अवधारना भी उबरने लगी बोधी सत्तों को परम करुणामय जीव माना गया था जो अपने सत्कारियों से पुन्य कमाते थे लेकिन वे इस पुन्य के अप्रियोग दुनिया को दुखों में छोड़ देने के लिए और निब्बान प्राप्ति के लिए नहीं करते थे बलकि वे इस से दूसरों की साहता करते थे बुध्य और बोधी सत्तों की मूर्तियों की पूजा इस परमपरा का एक महत्वपून अंग बन गई चिंतन की इस नई परमपरा को महायान के नाम से जाना गया जिन लोगों ने इन विश्वासों को अपनाया उन्होंने पुरानी परमपरा को हीन यान नाम से संबोधित किया मुक्ति दाता की कलपना सिर्फ बौध धर्म तक सीमित नहीं थी हम पाते हैं कि इसी तरह के विश्वास एक अलग ढंग से उन परमपराओं में भी विक्सित हो रहे थे जिनने आज हिंदू धर्म के नाम से जाना जाता है इसमें वैश्व और शैव परमपराएं शामिल है वैश्व वो लोग थे जो भगवान विश्व को मानने वाले थे और शैव भगवान शिव को मानने वालों को कहा जाता था इनके अंतरगत एक विशेश देवता की पूझा को खास महत्व दिया जाता था इस प्रकार की अराधना में उपासना और ईश्वर के बीच का रिष्टा प्रेम और समर्पन का रिष्टा माना जाता था इसी को भक्ती कहते हैं वैशनव वाद में कई अवतारों के इर्दगिर्द पूजा पद्धतियां विक्सित हुई इस परंपरा के अंदर दस अवतारों की मानेता है ये माना जाता है कि पापियों के बढ़ते प्रभाव के चलते जब दुनिया में अव्यवस्था और नाश की इस्थिती आ जाती थी तब विश्व की रक्षा के लिए भगवान अलग-अलग रूपों में अवतार लेते थे संभवते अलग-अलग अवतार देश के भिन-भिन हिस्सों में लोग प्रिये थे इन सब स्थानिये देवताओं को विश्व का रूप मान लेना एक क्रितधर्मिक परंपरा के निर्मान का एक महत्वपून तरीका था कई अवतारों को मूर्तियों के रूप में दिखाया गया है दूसरे देवताओं की भी मूर्तियां बनी भगवान शिव को उनके प्रतीक लिंग के रूप में बनाया जाता था लेकिन उन्हें कई बार मनिश्य के रूप में भी दिखाया गया है ये सारे चित्रन देवताओं से जुड़ी हुई मिश्रित अवधार्नाओं पर आधारित थे उनकी खूबियों और प्रतीकों को उनके शिरोवस्त्र, आभूशन, आयूधों यानि हत्यारों और हाथ में धारन किये गए अन्य शुब अस्त्र और बैठने की शैली से दिखाया जाता था इन मूर्तियों के अंकन का मतलब समझने के लिए इतिहासकारों को इन से जुड़ी हुई कहानियों से परिचित होना पड़ा कई कहानिया प्रतम सहसराबदी के मद्ध से ब्रामनों द्वारा रजित पुराणों में पाई जाती है इन में बहुत से किस्से ऐसे हैं जो सैकड़ों वर्ष पहले रचने के बाद सुने सुनाए जाते रहे थे इन में देवी देवताओं की भी कहानिया है सामान्यत है इन्हें संस्कृत शलोकों में लिखा गया था इन्हें उची आवाज में पढ़ा जाता था जिसे कोई भी सुन सकता था महिलाएं और शूद्र जिने वैदिक साहित पढ़ने और सुनने की अनुमती नहीं थी पुराणों को सुन सकते थे पुराणों की ज्यादतर कहानिया लोगों के आपसी मेल जोल से विक्सित हुई पुजारी, व्यापारी और सामान्य स्त्री पुरुष एक से दूसरी जगा आते जाते हुए अपने विश्वासों और अवधारनाओं का आदान प्रदान करते थे उधारन के लिए हम ये जानते हैं कि वासुदेव कृष्ण मतुरा इलाके के महत्वपुर्ण देवता थे कई शताब्दियों के दौरान उनकी पूजा देश के दूसरे इलाकों में भी फैल गई मंदिरों का बनाया जाना जिस समय सांची जैसी जगहों पर स्टूप अपने विक्सित रूप में आ गए थे उसी समय देवी देवताओं की मूर्तियों को रखने के लिए सबसे पहले मंदिर भी बनाये गए शुरू के मंदिर एक चौकोर कमरे के रूप में थे जिनें गर्ब ग्री कहा जाता था इनमें एक दर्वाजा होता था जिससे उपासक मूर्ति की पूजा करने के लिए अंदर प्रवेश कर सकता था धीरे धीरे गर्ब ग्री के ऊपर एक उचा धाचा बनाया जाने लगा जिससे शिखर कहा जाता था मंदिरों की दीवारों पर अक्सर भित्ती चित्र उत्किन कर दिये जाते थे बाद की युगों में मंदिरों के स्थापत्य का काफी विकास हुआ अब मंदिरों के साथ विशाल सभास थल, उची दीवारें और तोरण भी जुड़ गए इसके अलावा जल आपूर्ती का भी इंतिजाम किया जाने लगा शुरू-शुरू के मंदिरों की एक खास बात ये थी कि इन में से कुछ पहाडियों को काट कर खोकला करके कृत्रम गुफाओं के रूप में बनाए गए थे कृत्रम गुफाओं बनाने की परंपरा काफी पुरानी थी सबसे प्राचीन कृत्रम गुफाओं ईसा पूर्व तीसरी सदी में अशोक के आदेश से आजेविक संप्रदाय के संतों के लिए बनाए गए थी ये परंपरा अलग अलग चड़नों में विक्सित होती रही इसका सबसे विक्सित रूप हमें आठवी सदी के कैलाचनात मंदिर के रूप में नजर आता है जिसमें पूरी पहाड़ी काटकर उसे मंदिर का रूप दे दिया गया था एक तामर पत्र अभिलेक अलोरा के प्रवक्त अक्षक द्वारा इसका निर्मान समाप्त करने के बाद उसके आश्चार्य को व्यक्त करता है हे भगवान ये मैंने कैसे बनाया अब तक आपको हमारे अतीत की संब्रिद दृष्य परमपराओं की एक जहलक मिल चुकी है ये परमपराएं इंट और पत्थर से निर्मित स्थापत्य कला, मूर्ती कला और चित्र कला के रूप में हमारे सामने आई है हमने पाया कि समय के भाव में बहुत कुछ नश्थ हो गया लेकिन जो बचा और सनरक्षित है वो हमें इन भव्य कला कृतियों के निर्माताओं, कलाकारों, मूर्तिकारों, राजगीरों और वास्तुकारों की दृष्टी से परिचित कराता है लेकिन क्या हम उनके संदेश को बिना दुविधा के अपने आप समझ सकते हैं क्या हम कभी ये पूरी तरह से समझ पाएंगे कि जो लोग इन प्रितिक कृतियों को देखते और पूझते थे उनके लिए इनका क्या महत्व था यूरोप के विदवानों ने 19 वी सदी में जब देवी देवतों की मूर्थियां देखी उनकी प्रिस्ट भूमी और महत्व को नहीं समझ पाए कई सिरों, हाथों वाली या मनुश्य और जानवर के रूपों को मिला कर बनाए गई मूर्थियां उन्हें विक्रित लगती थी और कई बार वे घ्रिना से भर जाते थे इन शुरू शुरू के विदवानों ने ऐसी अजीबों गरीब मूर्थियों की समझ बनाने के लिए उनकी तुलना एक ऐसी परंपरा से की जिससे वे परिचित थे ये थी प्राचीन यूनान की कला परंपरा हाला कि वे प्रारंबिक भारतिय मूर्थि कला को यूनान की कला से निम्न स्थरका मानते थे बुद्ध और बोधिसत की मूर्थियों की खोच से वे काफी उत्साहित हुए ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये मूर्थियां यूनानी प्रतिमाओं से प्रभावित थी ये मूर्थियां ज्यादतर तक्ष शिला और पेशावर जैसे उत्तर पस्चिम के नगरों में मिली थी इन अलाकों में ईसा से 200 साल पहले भारतिय यूनानी शासकों ने राजे बनाए थे ये मूर्थियां यूनानी मूर्थियों से काफी मिलती जुलती थी जोकि ये विद्वान यूनानी परंपरा से परिचित थे इसलिए उन्होंने इन्हें भारतिय मूर्ति कला का सर्वस्रेस्ट नमूना माना परिणाम स्वरूप इन विद्वानों ने इस कला को समझने के लिए एक तरीका अपनाया जो हम सब अक्सर अपनाते हैं परिचित चीजों के आधार पर अपरिचित चीजों को समझने का पैमाना तयार करना किसी मूर्ती का महत्व और संदर्ब समझने के लिए कला के इतिहासकार अक्सर लिखित ग्रंथों से जानकारी कट्था करते हैं भारतिय मूर्तियों की युनानी मूर्तियों से तुलना कर निशकर्ष निकालने के अपेक्षा ये निश्च ही ज्यादा बहतर तरीका है लेकिन ये बहुत आसान नहीं है इसका सबसे दिल्चस्प उधारण है महाबलीपुरम में एक विशाल चट्टान पर उतकेन मूर्तिया दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें शेर करें और कमेंट करें और हमारे चैनल हिस्टॉरिक हिंदी को सबस्क्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे धन्यवाद